जहारकन विधान सभार चनौव के लिए कॉंग्रेस्ट अपने मिद्वारों की पहली लिस्ट जारी कर दी है सोमवार 21 अक्टूबर को घोशत इस लिस्ट में पार्टी ने किस सुमिद्वारों के नाम शामिल किये हैं यह सुची कॉंग्रेस की केंद्र चनौव समिती की बैठक के कुछ घंटे बाद आई इसने प्रदेश के वितमंते रामेश्वर उन्राव कॉंग्रेस कारे समिती के सदस्य अजह कुमार और कुछ अन्य मंत्रियों के नाम शामिल है रामेश्वर उन्राव को उनकी मौझुद्दा लौदर्गा सीट से फिर सुमिद्वार बनाया गया है भार्दी पुलिस सेवा के पूर्वा दिकारी अजह कुमार को जमशेदपूर विधान सभार श्वेद्र से टिकेट पिला है यह पहले जमशेदपूर से लोकस्वर सदस्य भी रह चुके है राजुकी ग्रामेश्वर विकास मंत्री इर्फान अन्सारी को उनकी वर्टवान श्वेद्र जमताड़ा से दुबारा मैदान में उतारा गया है जबकि स्वास्त मंत्री बन्ना गुपता को जमशेदपूर पश्यम सवमिद्वार बनाया गया है इसके साथ ही आपको बता दें कि दिपिका पांडे को महगमा से मिला टिकेटी क्रिश्वी मंत्री दिपिका पांडे सिंग को महगमा से फिर से उमिद्वार बनाया गया है जहां वो वर्तमान में विधायक हैं कॉंग्रेस सतारोड गटवंधन में सीट बटवारे को लेकर चल रहे गतिरोध की बीच उमिद्वार घोशित किये हैं पाठी ने सोमवार रात कहा कि मंगलवार को यस्पश्ट हो जाएगा कि कौन कितनी सीटों पर चुनाओ लड़ेगा आरजेडी ने सीटों को लेकर जताई नराज की जहारखन मुक्ति मोटशा और कॉंग्रेस ने बितेश अनिवार को घोशना की थी कि दोनों दल राजर के कम से कम उसे स्विकारे नहीं होगी इसके लावा अगर अकेल चुनावी मैदान में उतारना पड़ा तो उस्ति थी मैं वह भी इंडिया गटमंधन की संभावना को नुकसान पहुचाएगा जामों मों कॉंग्रेस और राजत पक्षी गटमंधन इंडिया नैशनल कोश्टा नहीं हुई है जो कि उमीज अदाई चारी है कि इसकी खोश्टा मंगलवार को यह सबस्ट हो सकता है कि कौन कितनी सीटों पर चुनाव लड़ेगा तेकिन ऐसे में जो महत्यपूर्ण बात है वह यह निकलकर आती है कि आखिर जहरकर में जो होने वाले विधान सभ सब्सक्राइब को सब्सक्राइब करना ना मुले नीजनेशन अब वाटसेप पर खपरों के ताजा अपडेट के लिए नीजनेशन के इस क्यूर कोड को स्कैन करें